दोस्तों स्वागत है आप सभी का आज के हमारे एक और नए वीडियो में। तो दोस्तों आज की इस वीडियो पे मेरे पास यहाँ पर पार्सल आ चुका है स्मार्ट वॉच T800 ultra. तो आज की इस वीडियो पे हम लोग इसके unboxing करेंगे और देखेंगे कि भाई ये स्मार्ट वॉच कैसा है, जो कि दोस्तों मुझे बहुत ही चीपेस्ट प्राइस में पड़ा हुआ है, मात्र और मात्र मुझे 500 रुपये में flipkart की तरफ से मिल गया है। तो चलिए हम लोग इसकी फटाफट unboxing कर लेते हैं और देखते हैं हमको इसके साथ क्या क्या मिलने वाला है, इसके अंदर फीचर क्या होने वाले हैं और क्या इस प्राइस रेंज के हिसाब से स्मार्ट वॉच ठीक होने वाली है, लेना चाहिए या फिर नहीं लेना चाहिए। आज की इस वीडियो में मैं आप लोग को सब A to Z जानकारी प्रोवाइड करूंगा। तो चलिए फटाफट हम लोग इसकी unboxing कर लेते हैं यहाँ से, और इस बॉक्स को हम लोग यहाँ पर इसको कट कर लेंगे। और दोस्तों जैसे आप लोग इसको कट करेंगे तो ये रहा हमारा स्मार्ट वॉच। तो चलिए इसको रखते हैं बॉक्स को साइड में। और अब बारी है दोस्तों हमको यहाँ पर स्मार्ट वॉच की unboxing करने की, जो कि दोस्तों यहाँ पर है हमारे पास T800 ultra यहाँ पर। तो चलिए इसकी फटाफट ये रैपिंग को हटा देते हैं। यहाँ पर जो भाई इसमें पैकिंग की गई है काफ़ी अच्छे से यहाँ पर पैक किया गया है। और अभी इसके अंदर एक पन्नी यहाँ पर और लगा हुआ है, पर इसको भी हम लोग रैपर को कट कर देते हैं यहाँ से, और ये इसको भी कट कर देते हैं और देखते हैं भाई कि इसके अंदर हमको क्या क्या मिलने वाला है। और इसको यहाँ से हम लोग इसको हटा देते हैं। अब दोस्तों आप लोग यहाँ पर इसके बॉक्स में की क्वालिटी आप लोग देख सकते हो, जो कि बहुत ही अच्छी है। और यहाँ पर ये वॉच जो है ये T800 ultra, यहाँ पर मैं थोड़ा सा आप लोग को फोकस करके दिखा दे रहा हूँ। यहाँ पर T800 ultra जो कि दोस्तों ये वायरलेस चार्जिंग के साथ आता है और यहाँ पर 199 इन्फिनाइट डिस्प्ले है इसका। और दोस्तों ये वॉच चलती है हाई वॉच प्रो की तरफ से, यहाँ पर इसका ऐप वगैरह होगा मे बी। तो चलिए देखते हैं क्या रहने वाला है। और इसके और भी बॉक्स के साइड में देखें तो यहाँ पर स्मार्ट वॉच लिखा हुआ है और इधर साइड भी यहाँ पर T800 ultra space grey aluminium case 49 mm। और जो दोस्तों ये यहाँ पर ये स्मार्ट वॉच है, ये दोस्तों एप्पल का जस्ट डुप्लीकेट कॉपी किया गया है, इसको पूरा एप्पल का लुक दिया गया है। तो चलिए यहाँ पर मैं आपको दिखाता हूँ। और इसके साइड में यहाँ पर देख सकते हो बैक में भी यहाँ पर ये सब बना हुआ है इसका चार्जिंग का। तो चलिए इसकी भी हम लोग unboxing कर लेते हैं। और अब आप लोग जैसे इसको हटाएंगे तो यहाँ पर एक हमको मैनुअल मिलता है, यहाँ पर आप लोग इसको रीड कर सकते हो वीडियो को पॉज करके। चलिए इसको भी हम लोग रखते हैं साइड में। अब बारी है दोस्तों हमारी यहाँ पर मेन स्मार्ट वॉच की, जो कि दोस्तों ये रहा है हमारा स्मार्ट वॉच।
अब हमको यहाँ पर क्या क्या मिल जाता है, सबसे पहले इसका बैंड मिल जाता है जो कि इस घड़ी को हम लोग को लगा करके हाथ में पहनने के लिए, तो इसको भी यहाँ पर रखते हैं साइड में। और दोस्तों यहाँ पर हमको एक मिल जा रहा है वायरलेस अडप्टर यहाँ पर। अब आप लोग इस अडप्टर को किसी भी अपने USB charger में लगा करके आप लोग इसको वायरलेस यहाँ पर स्मार्ट वॉच को चार्ज कर सकते हैं। चलिए इसको रखते हैं साइड में। अब बारी है दोस्तों यहाँ पर मेन हमारी घड़ी की। ये देखो दोस्तों, तो दोस्तों इसके बैक में आप लोग देख सकते हो यहाँ पर, और इसका फ्रंट का व्यू कुछ ऐसा है। साइड में इसके कुछ यहाँ पर दोस्तों यहाँ पर एक ये स्पीकर दिया गया है और यहाँ पर एक की है, और भी यहाँ पर ये यहाँ पर इसका चेंज करने के लिए दिया गया है, और यहाँ पर ये पावर ऑन ऑफ की बटन है। तो चलिए हम लोग सबसे पहले करते क्या हैं, इसको पावर ऑन करते हैं और देखते हैं कि क्या ये प्राइस 500 रुपये के प्राइस में बजट में ठीक है या फिर नहीं, कैसा क्या है। मैं भी इसको फर्स्ट टाइम यूज़ कर रहा हूँ। जैसा कि दोस्तों मैंने भी काफ़ी रिसर्च किया था, काफ़ी अच्छा मतलब कम प्राइस में काफ़ी अच्छी स्मार्ट वॉच है, जो कि दोस्तों यहाँ पर एप्पल की जस्ट कॉपी किया गया है इसको। तो चलिए इसको हम लोग यहाँ पर इसकी साइड में बटन को आपको इसको प्रेस करके रखना है। जैसे प्रेस करके रखेंगे हाई वॉच की तरफ से यहाँ पर आएगा। और दोस्तों यहाँ पर एक पन्नी लगा हुआ है डिस्प्ले के ऊपर, इसको हटा सकते हैं आप लोग। तो चलिए इसके आप लोग को मैं फीचर दिखा देता हूँ क्या क्या होने वाला है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो, सबसे पहले यहाँ पर ये अपना वॉच का आप लोग यहाँ पर थीम चेंज कर सकते हो। इस बटन को आप लोग जैसे प्रेस करेंगे काफ़ी अच्छे अच्छे थीम यहाँ पर दिए गए हैं। और अब यहाँ पर आप लोग देख सकते हो यहाँ पर एयरप्लेन मोड मिल जाता है, और भी यहाँ पर टार्च वगैरह यहाँ पर ऑप्शन दिख रहा था। ये देखो यहाँ पर टार्च का ऑप्शन दिख जा रहा है, जो कि ऐसे करेंगे तो ये थोड़ा डिस्प्ले ब्राइट हो जाएगा। चलिए इसको हम लोग हटाते हैं, यहाँ से आएंगे सीधा। और अभी मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ पर ऐप वाले सेक्शन में हम लोग जाएंगे, ये वाले ऐप वाले पे। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कितने सारे अभी आप लोग को ऐप देखने को मिलेंगे। यहाँ पर DND mode भी मिल जाएगा, कॉलिंग के लिए आपको मिल जाएगा, अलार्म भी मिल जाएगा, मैसेज वगैरह के लिए मिल जाएगा। तो चलिए मैं और भी इसके फीचर आप लोग को दिखा दे रहा हूँ। तो यहाँ पर ये ब्लड प्रेशर वगैरह चेक करने के लिए है, और यहाँ पर म्यूजिक सिस्टम भी है, म्यूजिक भी आप लोग फ़ोन से कनेक्ट करके इसको प्ले कर सकते हैं। और यहाँ पर डिफरेंट टाइप के यहाँ पर आप लोग को ये डायल पैड मिल जाएगा, आप लोग यहाँ से नंबर वगैरह आप लोग किसी का भी यहाँ पर इंटर करके कॉल कर सकते हैं। और उसके बाद में और भी यहाँ पर फीचर है, चलिए मैं आपको दिखाता हूँ एक मिनट। यहाँ पर आएंगे तो यहाँ पर कैमरे का ऑप्शन मिल जाएगा, और आपको यहाँ पर कैलकुलेटर का मिल जाएगा, स्लीप मोड मिल जाएगा। अब हम लोग आएंगे यहाँ पर ऑल ऐप पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर ऑल ऐप पे क्लिक करने के बाद में दोस्तों यहाँ पर आप लोग देख सकते हो, यहाँ पर आपको कैलेंडर मिल जाएगा, यहाँ पर फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पर व्हाट्सएप भी मिल जाएगा, और यहाँ पर मैसेज का भी मिल जाएगा और यहाँ पर हमको कैलकुलेटर भी मिल जाएगा, जो कि दोस्तों बहुत अच्छा लगा मुझे ये फीचर इस वॉच में, इस प्राइस रेंज में कि हमको कैलकुलेटर भी दिया गया है। तो चलिए हम लोग इसको बैक करते हैं और यहाँ पर कॉलिंग का ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ पर वॉच में है तो भाई यहाँ पर घड़ी का ऑप्शन तो मिलेगा ही, क्लॉक का, और भी यहाँ पर कॉल के लिए मिल जाएगा, रनिंग के लिए मिल जाएगा। और दोस्तों यहाँ पर आपको अलार्म वगैरह भी मिल जाएगा। ये सेटिंग का ऑप्शन दिया हुआ है, तो सेटिंग पे क्लिक करते हैं, देखते हैं क्या क्या है इस पर। आप लोग यहाँ पर जा करके अबाउट वगैरह चेक कर सकते हैं। अबाउट पे हम लोग क्लिक करके देखते हैं तो आप लोग देख सकते हो यहाँ पर इस वॉच का अबाउट। तो यहाँ पर इसको पावर ऑफ करने के लिए ऑप्शन था, तो फिर से हम लोग इसको ऑन करेंगे क्योंकि मैंने वहाँ पर पावर ऑफ को ध्यान नहीं दिया, क्लिक कर दिया तो पावर ऑफ हो गया था। अब फिर से हम लोग जाएंगे उसी सेक्शन पे, सेटिंग वाले पे। चलिए यहाँ पर मैं इसको थोड़ा सा और यहाँ पर दिखाता हूँ, एक मिनट। तो यहाँ पर आ जाएंगे हम लोग, तो आल ऐप पे आएंगे। ये यहाँ सेटिंग का ऑप्शन था, यहाँ पर आपको माइक का ऑप्शन दिया गया, लैंग्वेज सेलेक्ट कर सकते हैं, टाइम सेट कर सकते हैं, डेट सेट कर सकते हैं, बैकलाइट टाइम आप लोग सेट कर सकते हैं, बैक टू डायल, यहाँ पर बेड लैंप भी आप लोग लगा सकते हैं, यहाँ पर फंक्शन की सेट कर सकते हैं, बैकलाइट ब्राइटनेस भी आप लोग यहाँ से एडजस्ट कर सकते हैं, जो कि दोस्तों काफ़ी फीचर दिए गए, मुझे बहुत अच्छा लगा ये सारे फीचर इसमें। और यहाँ पर स्क्रीन सेवर का भी ऑप्शन है, डायनेमिक, यहाँ पर ये फीचर क्या है भाई इसका तो मुझे नहीं पता, अगर आप लोग को पता हो तो कमेंट कर देना। तो और भी दिखाता हूँ यहाँ पर। तो दोस्तों अब आप लोग को करना क्या होता है, अब इसको स्मार्ट वॉच को आप लोग को फ़ोन से कनेक्ट करना होता है, तभी आपका ये स्मार्ट वॉच वर्क करेगा। तो चलिए मैं आप लोग को बता देता हूँ कि इसको कैसे कनेक्ट करते हैं। कनेक्ट करके कुछ चीज़ें भी आप लोग को दिखाऊंगा मैं। तो दोस्तों यहाँ पर आप लोग को सबसे पहले कनेक्ट करने के लिए करना क्या होता है, यहाँ पर ये वाले वाईफाई को आपको ऑन कर देना होता है और इसको इंटेलिजेंट मोड पे आप लोग सेलेक्ट कर सकते हैं। और उसके बाद में आपको बैक चले आना है, आने के बाद में इसको रखना है साइड में। चलिए मैं आपको बताता हूँ अब क्या करना होता है। अब आप लोगों को अपना जो एंड्रॉयड फ़ोन से आप लोग कनेक्ट करना चाह रहे हैं, जो भी आप लोग एंड्रॉयड फ़ोन से कनेक्ट करना चाह रहे हैं, अब इसको थोड़ा साइड में रखते हैं, स्पेस बनाते हैं। और यहाँ पर आप लोगों को एक ऐप को इंस्टॉल करना होता है, जो कि दोस्तों इस बॉक्स में भी यहाँ पर उस ऐप का नाम मेंशन है, हाई वॉच प्रो करके। तो ये है यहाँ पर ऐप। तो आप लोगों को सिंपल सा कोई भी स्मार्टफोन में आप लोग को सिंपल सा चले जाना है प्ले स्टोर में। अब यहाँ पर आने के बाद में दोस्तों अभी मैं आपको दिखाता हूँ, एक मिनट। यहाँ पर आने के बाद में आपको यहाँ पर सर्च करना है हाई वॉच।
हाई वॉच है। अब आप लोग को यहाँ पर क्लिक कर देना है। ये वाला एप्लीकेशन आप लोग ध्यान से देख लीजिएगा। अब मैं यहाँ पर, मेरा तो इंस्टॉल है ऑलरेडी, इंस्टॉल कर लेना। मैं तो सीधा ओपन करता हूँ। ओपन करने के बाद में आप लोग को फिर करना क्या है, आपको यहाँ पर ऊपर नीचे स्क्रॉल करना है, आप लोग को ब्लूटूथ ऑन कर देना है और इसका लोकेशन अपने फ़ोन का ऑन ज़रूर कर लेना है। मैं चलिए लोकेशन को ऑन कर दे रहा हूँ। यहाँ पर कंटिन्यू करेंगे। अब यहाँ पर हम लोग आ जाएंगे इस ऐप में। अब दोस्तों जैसे आप लोग इस ऐप को ओपन करेंगे तो कुछ इस टाइप से आपको इंटरफेस दिखेगा। अब आप लोग को यहाँ पर जो ये सेट वाला ऑप्शन दिख रहा है यहाँ पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करेंगे तो आप लोग की स्मार्ट वॉच का यहाँ पर नाम दिख जाएगा। देखो मेरा ऑलरेडी यहाँ पर दिख चुका है स्मार्ट वॉच का नाम, तो आप लोग को यहाँ पर दिख जाएगा। अब यहाँ पर अगर आपका दिख नहीं रहा है तो आप लोग एक बार ब्लूटूथ को यहाँ पर सेलेक्ट करिएगा, आप लोग का यहाँ पर T800 ultra करके दिख जाएगा। यहाँ पर आप लोग को सिंपल सा क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद में आपका स्मार्ट वॉच यहाँ से कनेक्ट हो जाएगा, जो कि दोस्तों यहाँ पर मेरा कनेक्ट हो चुका है। तो चलिए मैं आप लोग को दिखाता हूँ अब क्या करना है। अब जैसे आप लोग का स्मार्ट वॉच कनेक्ट हो जाएगा तो यहाँ पर दिख जाएगा, कनेक्टेड दिख रहा है। तो चलिए फ़ोन को रखते हैं साइड में। अब स्मार्ट वॉच में देखते हैं क्या क्या हमको फीचर मिल रहा फ़ोन से कनेक्ट करने के बाद में। अब मेरा स्मार्ट वॉच फ़ोन से पूरी तरह से कनेक्ट हो चुका है। तो अभी हम लोग जाएंगे यहाँ पर सीधा किसी को कॉल लगा के देखते हैं। जैसे हमने चलिए हेल्पलाइन नंबर पे हम लोग कॉल करते हैं। अब जैसे हम लोग यहाँ पर कॉल करेंगे तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं मेरे बैक में फ़ोन में भी यहाँ पर कॉल लग चुका है और यहाँ पर भी हमारा कॉल जा रहा प्रॉपर, टाइमिंग भी यहाँ पर देख सकते हो। अब जैसे हम लोग यहाँ से कट करेंगे इसको, वैसे हमारे फ़ोन में भी कट जाएगा। अब चलिए यहाँ पर और भी दिखाते हैं फीचर इसके क्या क्या हैं, यहाँ पर कैसे वर्क करेगा। अब हम लोग इसको थोड़ा सा साइड में रखते हैं और जाते हैं ऑल फीचर पे। अभी हम लोग यहाँ पर म्यूजिक वगैरह को प्ले करके देखेंगे। तो यहाँ पर म्यूजिक का ऑप्शन कहाँ पे है, ये म्यूजिक वाले पे आ गए हैं। अब आप लोग को करना क्या होता है, अब आप लोग जो भी अपने स्मार्टफोन में म्यूजिक को प्ले करेंगे वही यहाँ पर प्ले होगा। तो चलिए मैं यहाँ पर कुछ म्यूजिक को प्ले करता हूँ। यहाँ पर आ जाएंगे NCS। अभी हम लोग यहाँ पर इस म्यूजिक को प्ले करते हैं और आप लोग को दिखाते हैं। यहाँ पर चलिए हम लोग दूसरा म्यूजिक यहाँ पर प्ले कर रहे हैं। अब यहाँ पर प्ले करेंगे तो अपने स्मार्ट वॉच को ऑन कर लेना है। ऑन करने के बाद में ये देखो, में। तो दोस्तों इसके बहुत सारे फीचर हैं, अगर आप लोग सारे फीचर के बारे में जानना चाह रहे हैं तो आप लोग कमेंट कर देना, तो मैं एक प्रॉपर वीडियो बना दूंगा। तो दोस्तों यही था इसका फीचर। और यहाँ पर वायरलेस अडप्टर जो दिया गया है, चलिए उसकी हम लोग बात कर ले रहे हैं। यहाँ पर इसको रखते हैं साइड में। तो दोस्तों यहाँ पर ये जो हमको वायरलेस अडप्टर दिया गया है, इसको आप लोग को चार्जर से कनेक्ट करना होता है। कनेक्ट करने के बाद में अब आप लोग जैसे इसको इसके ऊपर रखेंगे तो यहाँ पर मैग्नेट लगा हुआ है, तो यहाँ पर ये अटैच हो जा रहा है। अब इसको जैसे आप लोग चार्जिंग में लगाएंगे तो यहाँ से चार्ज होने लगेगा। और दोस्तों यहाँ पर ये जो बैंड दिया गया है इसको भी कैसे लगाना है, चलिए मैं यहाँ पर लगा के आप लोग को दिखा देता हूँ। अब दोस्तों यहाँ पर करना क्या होता है, एक आप लोग को यहाँ पर इसको साइड में ऐसे इसको ऐसे लगा देना है इधर साइड। अब यहाँ पर ये वाले बैंड को आप लोगों को इधर साइड इसको ऐड कर देना है। चलिए मैं इसको यहाँ पर लगा देता हूँ भाई, थोड़ा सा मुश्किल हो रहा है ये, बट कोई ना, लग गया। तो दोस्तों अब आप लोग देख सकते हो ये प्रॉपर एक वॉच का लुक यहाँ पर ले लिया है और यहाँ पर अपने हैंड में आप लोग इसको पहन सकते हैं। चलिए मैं यहाँ पर इसको पहन के आप लोग को दिखाता हूँ कि कैसा लगता है। तो यहाँ पर अभी थोड़ा सा मुझे एक हाथ से इसको, इससे आप लोग छोटे बच्चे भी इसको पहन सकते हैं और बड़े लोग भी इसको ईज़िली पहन सकते हैं आराम से, कोई इशू नहीं है। तो यहाँ पर इसको सिंपल सा इसको अटैच कर देना है। अब आप लोग इसको यहाँ से यूज़ कर सकते हो। तो दोस्तों काफ़ी अच्छा लुक आ रहा है। अगर आप लोग बाई करना चाह रहे हैं तो आप लोगों को मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, आप लोग वहां से जा कर के इस वॉच को बाई कर सकते हैं flipkart की तरफ से, जो जहां से मैंने बाई किया है। अगर आप लोग मेरे लिंक से बाई करेंगे तो शायद आप लोग को हो सकता है काफ़ी छूट मिल जाए, तो आप लोग जा कर के एक बार चेक ज़रूर कर लेना। अगर आपके अकॉर्डिंग ठीक रहे प्राइस तो आप लोग इसको बाई कर सकते हैं। तो दोस्तों यही था वीडियो। वीडियो पसंद आया हो लाइक या सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलना। चलिए आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में।